जिस प्रोडक्ट के बारे में मैं बात कर रही हूँ उसका नाम है goree whitening cream. इसके अंदर वेरिएंट मौजूद है, goree beauty cream भी है और डे नाइट क्रीम भी है। अब बात करते हैं इसके इंग्रेडिएंट की। तो इंग्रेडिएंट लिस्ट के लिए बहुत सारे लोगों ने इंग्रेडिएंट्स के बारे में ही डिटेल मांगी थी। अब बात करते हैं goree whitening cream के बारे में। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको दिखा देती हूँ, ये इस तरह की पैकेजिंग में होती है। नॉर्मली इंडिया और pakistan में ये इजीली मिल जाती है और बाहर के ममालिक में पाकिस्तानी प्रोडक्ट्स नहीं जा पाते हैं क्योंकि हमारी कस्टम अलाउड नहीं करती है लिक्विड प्रोडक्ट को कि यहाँ से बाहर जाएं। बाकी फिर भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कैरी कर कर लेकर जाते हैं और दूसरे ममालिक में भी इसको यूज करते हैं। ओके गाइस, अब फर्स्ट ऑफ ऑल इसके इंग्रेडिएंट के बारे में बात करते हैं। तो इंग्रेडिएंट में जो सबसे ज्यादा हाईलाइटेड इंग्रेडिएंट है, एक तो एवोकाडो और एलोवेरा जेल का ये जिक्र करते हैं कि इसके अंदर ये दोनों चीजें मौजूद हैं और एलोवेरा जेल और एवोकाडो दोनों ही नेचुरल चीजें हैं और बहुत ज्यादा सुपर डुपर हैं स्किन के लिए। अगर आप नेचुरल पैक्स में भी यूज करते हो तो आपको वैसे ही उसके Benefits मिलने वाले हैं। अगर चाहे आप उनका खाने में भी इस्तेमाल करते हो, लाइक लोग एलोवेरा जेल का गर्मियों में यूज करते हैं, जूस पीते हैं और एवोकाडो को खाने में इस्तेमाल करते हैं लाइक सैलेड के तौर पर, तो काफी अच्छा होता है। अब बात करते हैं मेन इंग्रेडिएंट की, क्योंकि सबसे ज्यादा लोग जो pakistan में जिन लोगों का क्रेज है ना, वो लोग चाहते हैं जितना ज्यादा केमिकल होगा cream के अंदर उतना ज्यादा कलर फेयर होगा। अगर आप कलर फेयर करना चाहते हो, व्हाइटनिंग लेना चाहते हो, तो आपको कुछ पाने के लिए कुछ खोना भी पड़ता है। अब हम यहाँ पर बात करते हैं सबसे मेन इंग्रेडिएंट की, जिनको इन्होंने हाईलाइट
किया है लेकोपाइन। फ्रंट पे आपको बॉक्स में नजर आएगा goree whitening cream with lycopene. Lycopene एक ऐसा केमिकल है, केमिकल फॉर्म में होता है, तो इसके Benefits हैं, स्किन को एंटीऑक्सीडेंट प्रोवाइड करता है, आपकी स्किन को डैमेज होने से रोकता है, इसके अंदर कोलेजन होता है, आपके कलर को खराब होने से बचाता है, साथ में आपके टेक्सचर को चेंज करता है, फाइन लाइंस को खत्म करता है और रिंकल्स को भी आने से रोकता है। डर्मेटोलॉजिकल टेस्टेड भी है कि आप इस केमिकल को स्किन के प्रोडक्ट्स के लिए यूज कर सकते हो, तो ये स्किन के लिए सेफ है। गाइस लेकोपाइन एक अच्छा इंग्रेडिएंट है स्किन प्रोडक्ट्स के हवाले से। तो गाइस अब हम बात करते हैं गोरी के प्रोडक्ट्स के इंग्रेडिएंट के बारे में। तो गाइस चाहे आप goree whitening cream ले लो, चाहे आप ब्यूटी cream ले लो गोरी, या फिर डे एंड नाइट क्रीम ले लो, जिसमें आपको यही इंग्रेडिएंट मिलने वाले हैं, जिसमें सबसे पहले है लेकोपाइन, अगला है मालवा सेल्वीरियस एक्सट्रैक्ट, फिर है आपके पास प्रीम्यूला वायरस एक्सट्रैक्ट और अगला है मेलेसिया एक्सट्रैक्ट और लास्ट में है नियासिनामाइड और विटामिन बी थ्री। तो गाइस बात करें लेकोपाइन की तो मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। दूसरा है मालवा सेल्वीरियस एक्सट्रैक्ट। सो गाइस ये सारे जो इंग्रेडिएंट है नियासिनामाइड और विटामिन बी थ्री को हटाकर जितने भी इंग्रेडिएंट है ये सारे के सारे फ्लावर की रूट से और एक्सट्रैक्ट से हासिल किए जाते हैं और स्किन के लिए काफी ज्यादा अच्छे होते हैं। आप इसको स्किन के ऊपर यूज कर सकते हो।
आपकी स्किन की छोटी-छोटी प्रॉब्लम्स को कंट्रोल करते हैं, लाइक पिगमेंटेशन, आपकी डिस्कलरेशन हो गई आपकी स्किन के अंदर, आपकी स्किन खराब हो गई है, आपकी स्किन के ऊपर मलास्मा की प्रॉब्लम हो गई है, पिगमेंटेशन हो रही है, आपको फाइन लाइंस की प्रॉब्लम हो रही है, एंटी एजिंग की प्रॉब्लम हो रही है, तो ये सारी चीजें, सारे इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो हेल्प करते हैं आपकी स्किन से इन सब चीजों को कम करने के लिए, खत्म करने के लिए, और जो एज की जो आपकी स्किन के ऊपर चेंजेस आ रही होती हैं बढ़ती हुई एज की, तो उसको रोकते हैं सारे ingredient. Vitamin B three niacinamide बहुत अच्छा इंग्रेडिएंट है ये, इससे आपके स्किन के अंदर लाइक ग्लो होती है, टाइट होती है आपकी स्किन, आपके स्किन यंगर लुकिंग होती है और साथ साथ आपके स्किन के ऊपर फ्रेशनेस आती है, हेल्दीनेस आती है। एफडीए के मुताबिक गोरी प्रोडक्ट के अंदर मरकरी मौजूद है। कितनी अमाउंट पे मौजूद है वो मैं आपको स्क्रीन पर दिखा देती हूँ कि आपको इतनी अमाउंट के अंदर गोरी के जितने भी प्रोडक्ट्स हैं उसके अंदर आपको मरकरी मिलता है, लेकिन बॉक्स के ऊपर कहीं भी ये मेंशन नहीं करते हैं कि इसके अंदर मरकरी मौजूद है। अदरवाइज गोरी के इंग्रेडिएंट लिस्ट के मुताबिक सारे इंग्रेडिएंट स्किन के लिए सेफ हैं और डर्माटोलॉजिकल टेस्टेड है कि इन केमिकल्स को और रूट एक्सट्रैक्ट को आप अपनी स्किन के ऊपर यूज कर सकते हो और ये स्किन केयर के प्रोडक्ट्स के लिए यूज किए जाते हैं। साथ में इन चीजों को मेकअप प्रोडक्ट्स में भी यूज किया जाता है। गाइज, बहुत सारे लोगों ने इसका इस्तेमाल किया है, बहुत सारे लोगों ने इस्तेमाल करने से डरते भी हैं। अब बात करते हैं कि इन प्रोडक्ट्स को यूज करने के बाद होता क्या है। एक्चुअली में क्या होता है, आप जब इनको यूज करते हो, लाइक आपका कलर बहुत ज्यादा डल है, आप इसको यूज करते हो, आपको एक दो तीन शेड रिजल्ट्स मिलता है। जब आपको रिजल्ट्स मिलता है तो आपकी स्किन काफी टाइम तक फेयर रहती है और आपको वही स्किन देखने की आदत होती है। और जब आपको लगता है कि cream ने रिजल्ट्स देना छोड़ दिया है, लाइक मौसम चेंज होता है, विंटर्स आ जाते हैं और फिर आपको लगता है कि आप प्रोडक्ट चेंज नहीं करते हो तो आपको ऐसा महसूस होता है कि कलर देना जो है वो छोड़ दिया है, cream ने वर्क करना छोड़ दिया है, फिर आप इसको लगाना छोड़ देते हो। जब आप लगाना छोड़ देते हो तो आपकी जो स्किन होती है वो नेचुरल की तरफ चली जाती है, जैसे कि स्टार्ट में आपकी थी। आपको लगता है कि आपने जो प्रोडक्ट्स यूज किए हैं उससे स्किन ब्लैक हो गई है, बट ऐसा नहीं होता। आप अपनी पहले वाली स्किन को भूल जाते हो क्योंकि आप फेयर कलर को ही देखते हो, उसी की इमेजिनेशन करते रहते हो। जब आप देखते हो अपने आप को, फेस धोते हो, आपको अच्छा लगता है जब आप कलर आपका फेयर हो जाता है। लेकिन जब वापस से आप cream छोड़ने के बाद अपनी स्किन के ऊपर आते हो तो बहुत सारे लोगों की कंप्लेन होती है कि स्किन खराब हो गई है, बहुत ज्यादा ब्लैक हो गई है। ऐसा नहीं होता है, आपको एक फेस देखने की आदत होती है, बट जब आप छोड़ देते हो तो आपकी स्किन उसी हालत पे आ जाती है जिसपे कि आप इसको स्टार्ट करते हो तब होती है। तो ये सारी चीजें होती हैं। बाकी मैं किसी भी प्रोडक्ट को प्रमोट नहीं करूंगी। और दूसरी बात ये, आपकी स्किन सेंसिटिव है, एक्नी पॉन्ड वाली स्किन है, कभी यूज मत कीजिएगा। व्हाइटनिंग प्रोडक्ट्स के अंदर हाई अमाउंट में केमिकल होते हैं, ऐसी केमिकल्स जिनको बॉक्स के ऊपर वाजे भी नहीं किया जाता बट उसके अंदर मौजूद होते हैं। बहुत सारे लोग जो पढ़े लिखे नहीं होते वो ये प्रोडक्ट्स यूज करते हैं, किसी भी कहने के ऊपर, फ्रेंड्स के कहने के ऊपर या रिश्तेदारों के कहने के ऊपर आप यूज करते हो और आपको बहुत ज्यादा नुकसान हो सकता है इस cream से। और दूसरी बात ये कि जिन लोगों की स्किन नॉर्मल होती है या फिर ऐसी स्किन होती है, थर्टी प्लस के बाद जाकर आप इसको यूज करते हो, तब आप जाकर इसको यूज कर सकते हो, आपका कलर फेयर हो जाएगा। और ऐसी बात नहीं है कि ऐसे कलर फेयर नहीं होता है, आपको चार से पांच शेड कलर फेयर देती है और almost seven to ten days के अंदर आपका कलर फेयर हो जाता है। मैं आपको यही सजेस्ट करूंगी, मेरी तरफ से ये बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं है, आपकी चॉइस है, आप यूज करना चाहते हो, कलर फेयर करना चाहते हो तो बेशक कर सकते हो, बट मैं आपको नहीं कहूंगी कि ये यूज करो। ओवरऑल इंग्रेडिएंट इसके सेफ है। बहुत सारे लोगों ने मुझे इंग्रेडिएंट के ऊपर काफी ज्यादा कमेंट्स आए थे कि मैं इसके ऊपर इंग्रेडिएंट्स पे वीडियो बनाऊं और बताऊं कि इसके इंग्रेडिएंट की डिटेल क्या है। तो ओवरऑल मैंने आपको बता दिया इसके इंग्रेडिएंट सारे ही स्किन के लिए अच्छे हैं, जो कि डर्माटोलॉजिकल टेस्टेड भी हैं और दूसरे डर्माटोलॉजिकल टेस्टेड cream नहीं है ये, बट इसके इंग्रेडिएंट डर्माटोलॉजिकल टेस्टेड है। आप सेफली इन इंग्रेडिएंट को अगर आपको किसी और cream में मिलते हैं तो आप इसको यूज कर सकते हो। तो गाइस ये थी आज की वीडियो, आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखना, अल्लाह हाफिज।